Pulsar 150 गाड़ी का हेडलाइट Reflector कैसे चेंज होता है दोस्तों इस वीडियो में आपको दिखने को मिलेगा। तो देखिए ये वाला Pulsar 150 है, अभी हम खोलेंगे इसका हेडलाइट। और ये गाड़ी का हेडलाइट जो है ये एक्सीडेंट से टूटा हुआ है। तो चलिए पहले देख लेते हैं कैसा टूटा हुआ है। देखिए देखिए यहाँ से बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है। देखिए एक्सीडेंट हो गया था, सामने से किसी ने ठोक दिया था इस गाड़ी को, इसीलिए इसका हेडलाइट पूरी तरह से डैमेज हो गया है दोस्तों। अभी इस हेडलाइट को हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मडगार्ड में भी कुछ स्क्रैच वगैरह आ गया है। तो चलिए दोस्तों अभी वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं Ranjit Pal और आप देख रहे हैं pal Auto Tech mechanical mobile. चलिए दोस्तों पहले हम खोलते हैं इसका हेडलाइट का जो ऊपर के विंडशील्ड ग्लास है उसको पहले खोल लेते हैं। खोलने के बाद इसके जितने सारे बोल्ट है नट है सारे खोल लेंगे। तो पहले इसका हेडलाइट के ऊपर का विंडशील्ड खोलते हैं। अभी विंडशील्ड खोलने के बाद मीटर केस में जितने सारे बोल्ट है सारे खोल लेंगे। उसके बाद फिर वाइजर की तरफ जाएंगे। वाइजर खोलने के बाद दोस्तों अभी नीचे वाला नंबर प्लेट का जो 10 नंबर का बोल्ट है वो खोलेंगे, छोटा वाला टी रेंची से। दोस्तों ये दोनों खोलना जरूरी होता है। ये खोलने के बाद दोस्तों नीचे का जो और भी दोनों बोल्ट है 10 नंबर वो खोलेंगे। देखिए नंबर प्लेट का बोल्ट खोल गया। अभी नंबर प्लेट को अच्छी तरह से निकाल लेते हैं। उसके बाद नीचे वाला वाइजर का जो दोनों स्क्रू है 10 नंबर वो भी खोल लेंगे। तो पहले इसको अच्छी तरह से निकाल लेते हैं दोस्तों। देखिए ये वाला नंबर प्लेट का नंबर प्लेट के ऊपर ये वाला 10 नंबर दोनों बोल्ट रहता है जो वाइजर में लगता है, वो दोनों भी खोलना चाहिए। ये तो पहले से ही टूट गया है दोस्तों। देखिए अभी मीटर बॉक्स का जो हमने खोले थे उसका मीटर का वो निकाल के उसी की साइड से दोस्तों हम वाइजर के अंदर दो बोल्ट रहता है 10 नंबर, देखिए ये वाला, इसको निकाल लेंगे हम, क्योंकि ये ये पल्सर में और बजाज गाड़ी में ये क्या सोचे कंपनी इतना डिफिकल्ट वाइजर बनाए मुझे भी पता नहीं। लेकिन आप जितना भी देखो बजाज का Pulsar 150, डिस्कवर और 220 किसी भी गाड़ी पकड़ लीजिए उसमें उसका वाइजर खोलने में जाम निकल जाती है सामने का वाइजर। देखिए अभी हमारा वाइजर जो है आसानी से अच्छी तरह से निकल गया। अभी कनेक्शन निकालने की बारी है, जितने भी सारे कनेक्शन वगैरह है वीसीयू वगैरह तो उसको निकाल लेते हैं। देखिए जो वीसीयू की बात की दोस्तों, ये वाला जो वीसीयू अभी ये कंपनी इसको भी देना बंद कर दिया है। एक आदमी का एक गाड़ी खराब हो गया था उसका वीसीयू, तो हमने ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गए, लेकिन कहीं भी नहीं मिला। फिर जाके डुप्लीकेट दिल्ली से मंगवाए हमने ऑनलाइन में, फिर जाके उस, उसको गाड़ी हम रिपेयर करके दिए। तो देखिए ये वाला वीसीयू सिस्टम जो, तो अगर चीज बंद ही करवाने था तो पहले से क्यों डालते हैं कंपनी, मुझे ये पता नहीं। साला बहुत गलत करता है ये।
कस्टमर के साथ। तो दोस्तों देखिए अभी वाइजर पूरी तरह से खोल गया। आप वाइजर को चारों तरफ से आप देख सकते हैं इसका रिफ्लेक्टर कैसा टूटा हुआ है। और देखिए सामने से दिखाता हूँ घुमा के, देखिए ये वाला, देखिए यहाँ पे पूरा टूटा हुआ है। और ये सामने से भी देखिए इसका पूरा वाइजर भी टूट गया है। अरे सामने घुमाना यार, कितना दिखाता है। हाँ ये देखो, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए ये सामने से भी टूटा हुआ है। तो अभी हम इसको रिप्लेस करने वाले, पहले इसका खोल लेते हैं, इसका पुराना वाला निकाल लेते हैं, उसके बाद और नया वाला लगाएंगे। अभी पुराना रिफ्लेक्टर निकल गया है, अभी नया रिफ्लेक्टर देखने की बारी। देखिए नया रिफ्लेक्टर का प्राइस कितना आता है पहले देख लेते हैं। चौदह सौ उनचालीस रुपया, जो one thousand four hundred thirty nine rupees आता है। तो पहले चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, इसमें क्या क्या है पहले वो देख लेते हैं। इसमें वीसीआर बॉल वगैरह दिया हुआ है, नहीं तो हम देख लेते हैं, क्योंकि इसकी दो टाइप की आता है दोस्तों। एक बॉल के साथ आता है, होल्डर होल्डर उसके साथ आता है, और दूसरे वाला नहीं देता है कंपनी, इसलिए दो दो अलग रेट भी बना के रखा है इसके लिए। तो पहले हम देख लेते हैं हमारी जो चीज़ें क्या आई है, क्योंकि हम तो नहीं लाए थे, कस्टमर लाए थे। अरे भाई ये तो पूरा नया माल बहुत झक्कास दिख रहा है ब्रदर, ओ साला। तो चलिए इसका सौंदर्य का तो टेस्ट हो गया, अभी पीछे घुमा के देखते हैं इसका। ओ तेरी, इसमें तो बॉल वगैरह नहीं है, ये वाला सिर्फ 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 रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, और बॉल होल्डर इसका जो है पुराने वाले लगानी पड़ेगी हमें। तो दोस्तों अभी तो ये नया रिफ्लेक्टर हमने ले आए, अभी लगा देंगे इसको। तो चलिए फिट करते हैं, जैसे खोले तो वैसे भी फिट कर लेंगे वाइजर में। और इसका देखिए ये वाला पुराना वाला बल्ब है, हम अभी ये बॉल इसका अंदर सेट करेंगे। अभी आ गया रिफ्लेक्टर को वाइजर में सेट करने की बारी। इससे पहले इसका जो अलंकार है, जिसको हम ज्वेलरी बोलते हैं, मतलब जैसे भीशी, वो इसका बॉल होल्डर, ये सब जो हम <laughs> आम भाषा में ज्वेलरी ही बोलते हैं, क्योंकि एक जब लड़की को सजा नहीं होती है तो उसके ज्वेलरी होते हैं, वैसे ही इसका ज्वेलरी हमने लगा दिए। उसके बाद इसको हम फिट कर लेंगे। और इसका वाइजर का नाम हमने दिया है मुखोटा, और ये मुखोटा भी हमने अभी लगा दिए।
तो देखिए यहाँ पे तो अच्छी तरह से जैसे खोले थे उसका स्टार स्क्रू वगैरह वो सब अच्छी तरह से फिट कर लेंगे, ताकि कस्टमर जब गाड़ी चलने के बाद गाड़ी, गाड़ी में कोई दिक्कत ना हो, कोई खटखट आवाज ना हो, चाहे रिफ्लेक्टर में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए अच्छी तरह से इसका नट बोल्ट वगैरह कस लेंगे। कसने के बाद दोस्तों हम इसको वाइजर लेके फिर फिट करेंगे गाड़ी में। तो चलिए ये कसने की शुरू चल, जारी रखते हैं, इसलिए हम इसको टाइमलेस स्पीड में वीडियो चला लेते हैं। ये लो सारे के सारे कनेक्शन हो गया। अब आ गया टेस्टिंग की बारी। तो चलिए लाइट को चेक कर लेते हैं। हर ये देखिए हमने पार्किंग बॉल जो है इसका पहले व्हाइट था, हमने ब्लू वाला लगाया ताकि आ, सामने जो हेडलाइट है थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। तो इसको अच्छी तरह से पुश कर लेते हैं। दोस्तों ये साला जब पुश करते हैं ना दिक्कत होती है, बॉल अपने आप गिर जाता है अंदर, ये बड़ी दिक्कत होती है। तो इसीलिए जब भी आप इस हेडलाइट रिफ्लेक्टर में आप पार्किंग बॉल पुश करो ना, थोड़ा ग्रीस वगैरह लगा लिया करो यार, तो अच्छा आसानी से घुस जाएगा। और देखिए ये वाला अभी तो पार्किंग अच्छी मतलब क्यूट लग रहा है कैसे। और देखिए हेडलाइट भी चेक करके हमने देखा, ये मतलब सही, बिल्कुल सही है सारे के सारे। अभी चलिए इसको फिट करते हैं, जैसे खोले थे वैसे फिट करेंगे। जैसे कि पहले से आप वीडियो देख रहे थे, जैसे हम विंडशील्ड से शुरू किए थे, अभी उसी बाग उसी तरह विंडशील्ड में आके पहुंच गए। तो विंडशील्ड ही हमारा लास्ट डेस्टिनेशन था। इसको टाइट करने के बाद दोस्तों ये वाइजर फिटिंग करना पूरी कंप्लीट होता हो जाता है हमारा। तो दोस्तों हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहने के लिए thank you, thanks for watching. इसी तरह नई नई टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।